हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैंने बनाई है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई और ये दोस्तों मिठाई सिर्फ दो चीज़ों से बनके तैयार हो जाती है। मेन इसमें दो ही चीज़ें चाहिए, बाकी बाकी आप डाल सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो। दो चीज़ें मैंने, दो कौन सी चीज़ें मैंने डाली मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। तो पहले मैं आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ कितनी सॉफ्ट हमारी मिठाई बनी है। देखिए बिल्कुल छूते ही बिल्कुल टूट जाती है। सच में बताएं बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली ऐसी मिठाई बनी कि आप एक बार आप बना लोगे तो सच बताएं हफ्ते में तो ज़रूर बनाओगे दोस्तों।
एक बार।
बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। ना मैंने इसमें कोई घी डाला, ना मैंने इसमें चाशनी डाला, ना मैंने मावा डाला, फिर भी दोस्तों हमारी मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। देखिए कितना, कितनी प्यारी सी लग रही है दोस्तों। मैंने इसमें पिंक कलर डाला, आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी फूड कलर इसमें डाल सकते हो। किस भी कलर में बनाओगे दोस्तों फिर भी ये बहुत प्यारी मिठाई बनेगी। तो चलिए हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी। अब दोस्तों कढ़ाई में हम ये दो कप दूध डाल देंगे दोस्तों। तो ये हमारे दो कप दूध हो चुके हैं। अब दूध को दोस्तों हम हाई स्पीड करके दो से तीन मिनट इसको अच्छे से पकाना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, दो से ती, तीन मिनट के करीब इसको अच्छे से पका लें। हाई स्पीड पे बिल्कुल आंच रहे, बिल्कुल आंच को कम ना करें। हाई स्पीड पे इसको अच्छे से पका लें, उबाल आने दें, उसके बाद तीन मिनट तक इसको पका लें। तो चलिए उबाल आ रहा है मैं दूध में, ये देखिए बहुत बढ़िया से उबाल आ चुका। अब इसको हाई स्पीड मतलब इस तरह से चलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे तो दूध हमारा बिल्कुल बाहर नहीं निकलेगा, कढ़ाई से बाहर नहीं होगा। तो इसलिए इसको चलाते रहें, हाई स्पीड पे करते रहें और चलाते रहें और तीन मिनट के करीब दूध को अच्छे से पका लेना है। ये देखिए जैसे उबाल आए करछी से इसको मतलब हिलाते रहिए, चलाते रहिए, बिल्कुल भी नहीं बाहर निकलेगा। इसी तरह से हमें तीन मिनट दूध को पका लेना है दोस्तों। दूध अच्छे से पकेगा तभी हमारी मिठाई बनके तैयार होगी। तो ये देखिए करीब तीन मिनट के करीब हमने दूध को पका लिया। आंच को हमने बिल्कुल मीडियम कर दिया है। तो दोस्तों अब हम दूध में डालेंगे ये खांड, जो मतलब आसानी से दुकान पे मिल जाती है। ये खांड हल्की सी ब्राउन कलर की होती है। ये पाउडर शुगर से थोड़ा सा इसका कलर डार्क होता है, तो बहुत ईजिली मिल जाती है। हम इसमें चीनी नहीं डालेंगे। तो इस तरह से आधा कप हमने खांड डाल दी। इसको चीनी का बूरा भी बोलते हैं, लेकिन चीनी का बूरा थोड़ा सा वाइट में होता है, ये हल्का सा ब्राउन कलर होता है। तो हम तो चीनी घुल गई दोस्तों, हमने इसमें ilayachi powder डाल दिया फ्लेवर के लिए और चीनी हमारी घुल गई। तो चलिए हम इसमें desecated coconut डाल देंगे दोस्तों, डेढ़ कप। तो इधर मैंने ये एक कप ले लिया, इसको डाल देना है इस तरह से। और आधा कप हम और डाल देंगे इसमें। तो ये आधा कप हो गया, तो टोटल हमारा डेढ़ कप हो गया desecated coconut, नारियल का बूरा। नारियल का बूरा डाल के दोस्तों थोड़ा सा आंच को बढ़ा दें ताकि दूध अच्छे से मतलब जल्दी से ये सूख जाए।
इसको बिल्कुल ड्राई बन आ, कर देना है। इस तरह से इसको चलाते रहेंगे, थोड़ा सा आँच को बढ़ा देंगे तो ये तीन से चार मिनट में ही हमारा दूध बिल्कुल अच्छे से सूख जाता है। ये देखिए तो दोस्तों इधर मैंने आठ से दस काजू ले लिए हैं, इनको फाइन पाउडर बना लेना है। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप बादाम डाल सकते हैं। अगर बादाम काजू कुछ भी नहीं है तो दोस्तों आप बिना बादाम काजू के भी ये मिठाई बना सकते हैं। तो देखिए हमारा दूध बिल्कुल सूख रहा है, इसको बिल्कुल ड्राई सा कर देना है। तो ये देखिए दोस्तों हमने काजू को बहुत अच्छे से पीस लिया है, बिल्कुल फाइन सा पाउडर बना लिया है। ये देखिए, चलिए अब हम इसको थोड़ा सा और चलाएंगे एक से दो बार। और इसमें से दोस्तों थोड़ा सा हम मिक्सचर निकाल लेंगे, तीन से चार चम्मच के करीब, बहुत ज़्यादा नहीं, तीन से चार चम्मच ही निकालना है।
तब ये मिक्सचर को हम साइड में रख देंगे दोस्तों। जो बाकी बचा हमारा कढ़ाई में है, इसमें हम पिंक कलर मतलब पिंक फ़ूड कलर डाल के इसको अच्छे से हम कलर कर देंगे बहुत ही बढ़िया से। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर बहुत बढ़िया से कलर हो रहा है, बढ़िया सा। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए बहुत बढ़िया से मिक्स हो चुका है। दोस्तों इस टाइम गैस को बंद कर देना है। जब मिक्सचर अच्छे से मतलब मिक्स हो जाए तो गैस को बिल्कुल बंद कर दे, क्योंकि ये मिक्सचर जब ठंडा होगा ना तो और ज़्यादा ये सूख जाएगा। तो हमने गैस को बंद करके इसको नीचे उतार देना। जो हमने बचाया था ना, इसको हम एक प्लेट में रख लेंगे इस तरह से। और रखने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दोस्तों थोड़ा सा लेमन येलो कलर डालेंगे, फूड कलर। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसी के साथ हम दोस्तों इसमें काजू वाला जो हमने पाउडर बनाया था ना, उसको भी डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे बहुत बढ़िया से। तो देखिए येलो कलर कितना प्यारा सा लग रहा है, बहुत ही बढ़िया सुंदर सा हमारा ये भी मिक्सचर बनके तैयार हो चुका है दोस्तों। तो अगर ये वाला मिक्सचर आपको ठंड मतलब थोड़ा सा ठंडा होने के बाद अगर गीला लगता है तो आप इसको कढ़ाई में डाल के इसको हल्का सा और मतलब चला देंगे ना तो बिल्कुल टाइट सा डो फॉर्म में बन जाएगा। तो इधर हमारा कढ़ाई वाला जो हमारा डो मतलब मिक्सचर था ये भी ठंडा हो चुका है। तो इसको हल्का सा इस तरह से चलाने के बाद इसको चलिए हम दोस्तों एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इसको एक प्लेट में निकाल के रख देना है। तो ये देखिए हमने प्लेट में निकाल दिया, इसको हल्का सा भी गर्म है तो इसको फैला के रख दिया है। और ये देखिए दोस्तों थोड़ी देर हमने रख दिया था तो बिल्कुल टाइट सा हो गया है। ये देखिए दोस्तों, चलिए दोस्तों इसके हम छोटे छोटे से बिल्कुल छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया से हमारे बॉल्स बनके तैयार हो रहे हैं। तो इसी तरह हम सारे बॉल्स बना लेंगे येलो कलर वाले। तो ये देखिए, चलिए मैं आपको एक दो और बना के दिखा देती हूँ। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं दोस्तों। ये देखिए, तो ये देखिए सारे बॉल्स हमारे बन के तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितने प्यारे से लग रहे हैं। तब दोस्तों इनको भी हम साइड में कर देंगे। इधर हमारा जो दूसरा वाला मिक्सचर है, ये भी इतनी देर में ठंडा हो चुका है बहुत अच्छे से। तो दोस्तों अब हम इसमें जो छोटे वाले हमने येलो कलर के बॉल्स बनाए हैं ना, इसमें हम भर के इनको अंदर अच्छे से हम कवर कर देंगे। ये देखिए इस तरह से मिक्सचर को ले लेना है और लेने के बाद हम वो जो छोटे वाले बॉल बनाए हैं उनको रख देंगे। एक बॉल इसमें रख देंगे इस तरह से। और देखिए दोस्तों इस तरह से करना है। ये थोड़ा सा हल्का सा मतलब जो येलो वाला होता है इसमें काजू पड़ जाता है तो ये बहुत बढ़िया से बन जाता है। और ये हल्का सा ये नारियल है ना तो थोड़ा सा बनाने में हल्का सा वो होता है तो बहुत, लेकिन बन जाता है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से करेंगे ना, ऊपर से इस तरह से थोड़ा सा मिक्सचर रख दीजिए और इस तरह से इस तरह से करेंगे ना, अभी मैं आपको दिखाऊंगी बहुत ही आसानी से बने। इस तरह जैसे पेड़े से नहीं बनाते, जैसे कि लोग लड्डू से नहीं बनाते, उस तरह से इसको कर देना है। करने के बाद इस तरह से कर देना, मतलब हाथों से हाथों से फिरा देना है इस तरह से, तो बहुत ही जल्दी बन जाता है, बहुत ही आसानी से बनता है। ये देखिए मैं आपको एक और बना के दिखा देती हूँ। इस तरह से कर लेना है और इस तरह से बॉल्स रख देना है, बॉल अपनी, और क्या करना, ऊपर से इस तरह से मिक्सचर उठा के रख देना और फिर इसी तरह से लड्डू से बना देने हैं। इस तरह से लड्डू की तरह कर देना है और बस फिर से इसको हाथ से फिरा देना है इस तरह से। ये देखिए कितनी आसानी से बन जाता है, बनाने में कोई झंझट नहीं दोस्तों। बहुत ही बढ़िया से हमारी मिठाई बनके तैयार हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो ये देखिए मैं आपको दो से तीन दिखा देती हूँ बना के, बिल्कुल आपको दिक्कत नहीं होगी, बहुत ही बढ़िया से बन जाती है। देखिए कितनी जल्दी बन जाते हैं दोस्तों, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। जब एक बना लोगे ना तो उसके बाद हर सारे बॉल्स आप बहुत ही आसानी से बना पाओगे। तो ये देखिए, चलिए हम इसी तरह से सारे बॉल्स बना के रख लेते हैं। तो ये देखिए हमने टोटल बॉल्स बना लिए हैं सारे, टोटल हमारे नौ बॉल्स बने हैं। तो इस तरह से प्लेट में लगा लेंगे दोस्तों। बहुत देखिए कितनी प्यारी हमारी मिठाई लग रही है, बिल्कुल टेस्टी सी, सुंदर सी और कितनी अच्छी लग रही है दोस्तों।
तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर रेसिपी बना रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट में बताएं ज़रूर कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। दोस्तों ना मैंने इसमें कोई, देखिए मैंने बिना घी के, बिना चाशनी के, बिना मिल्क पाउडर के, बिना मावे के मैंने बनाई है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। देखिए बिल्कुल ऐसी बनी है कि मुंह में मतलब डालते ही बिल्कुल घुल सी जाएगी। ये देखिए, और सच बताएं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग ज़रूर ट्राई करना। और दोस्तों अगर मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मैंने इस पर जो है ये थोड़ी सी पिस्ता और काजू की कतरन पतली पतली सी मैंने काट ली थी बारीक से, उस तरह से डाल देना है। ये देखिए बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही बढ़िया टेस्टी सी हमारी बर्फ़ी मतलब बन जाती है। तो इसी तरह से आप दोस्तों बनाएं और ट्राई करें। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। बाय दोस्तों।